मैंने सबसे पहले सेब को छील लिया ऊपर से और छीलने के बाद उसको बारीक टुकड़े करके अपने प्याले में डाला। आप जितना बारीक हो सके करिए, क्यूबिक क्यूब्स बनाए, सेब डाल दिया। उसके बाद ये अमरूद है, अमरूद के दाने निकाल दिए, साफ़ कर दिया, उसको भी बिल्कुल बारीक करके इस तरह, फिर इस तरह, चाहे तो कैंची से भी कर सकते हैं, चाहे आप छुरी से करें। मुझे तो प्रैक्टिस है, दोनों से कर लेते हैं। उसके भी टुकड़े कर दिए तो सेब और अमरूद इसमें मिल चुका। एक और अमरूद साफ़ किया हुआ, ऊपर से भी साफ़ छिलके उतार दिए। उनके भी बारीक पहले चीरे लंबे लंबे करें, इस तरह लंबी लंबी चीरे करें। उसके बाद उनको भी काटें। मैंने काट दिए उनको। इसी तरह हम हर फ्रूट के टुकड़े इसी तरह करेंगे। जितने फ्रूट आपके पास अवेलेबल हो तमाम को डालिए। मैं इसके बाद सेब लूँगा, केला लूँगा। केले के भी छिलका उतार दिया, उसको भी दरमियान से दो कर दिए और उसके बाद दूसरी तरफ से लंबाई में काट दिया इसको और इसको भी इसी तरह टुकड़े करूँगा। अब जनाब केले के बाद ऑरेंजेस की बारी है। ऑरेंजेस में थोड़े बीज होते हैं, बाद में बाद में बीज नहीं होते। बग़ैर बीज का ऑरेंज मिल जाए तो सही है, नहीं तो कीनू मैंने लिया है और ये गालिबन पाकिस्तानी कीनू है, ये डाल दिए। इनके भी तमाम की फाँके इसी तरह निकालते जाएं। ये देखें मैंने यहीं बैठ के छीला है और यहीं बैठ के सारा मत काम किया है इसी टेबल। ये ऑरेंजेस डिफरेंट कलर के डलते हैं, कलर के डलते हैं तो खूबसूरत लगते हैं। अगर अनार का सीज़न हो तो अनार। ऑरेंजेस भी इस तरह डालेंगे। उसके बाद मैं स्ट्रॉबेरी लूँगा और स्ट्रॉबेरी को ऊपर से ये निकाल के ख़याल करके नरम वाला हिस्सा निकाल दें, क्योंकि स्ट्रॉबेरी बहुत जल्दी फ्रिज में हमारे यहाँ नरम हो जाती है। ये निकाल दिया मैंने, बल्कि इसको थोड़ा सा काट दूँ, ये काट दिया। इसके बाद इसके भी टुकड़े ज़बरदस्त कलरफुल हो जाएगा हमारा फ्रूट चाट।
और इस फ्रूट चाट में मैं बाद में डालूँगा चीज़ें, मगर आपको दिखाने के लिए फ़िलहाल, क्योंकि टाइम मगरिब का हो गया है, नमाज़ का भी टाइम होने वाला है। अंगूर, चाहे अंगूर को कतले करके डालें, चाहे साबित डालें, ये आप पे डिपेंड करता है। आपको जो खूबसूरत जिस तरह लगे डालिए, अंगूर डाल दिए। अभी कीनू डालना बाकी है, कीनू की थोड़ी सी मैंने डाला है, ज़्यादा नहीं डाले, अभी डालना बाकी है, वो कीनू डालूँगा। और इसमें आपको दिखाने के लिए मैं जल्दी कर रहा हूँ, सिट्रस इससे खट्टा मीठा हो जाएगा। इसको यूँ काट के फिर फाँके बना के सिट्रस की, और इसका रस निकलेगा, जब काटेंगे तो रस भी डालते जाएंगे। ये सिट्रस, इसका रस भी डालेंगे, सिट्रस डालेंगे। और जनाब आली, इसमें अगर आप चाहें तो छोले थोड़े से डालें, आलू छिल के आलू को मिक्स करें, और ये दो तरीके से पकाने बनेंगे। एक तो ये फ्रूट चाट बनेगा विदाउट किसी चीज़ के, चाट अलग, और छोलों का प्याला मैं अलग बनाऊंगा, और जिसका दिल करेगा वो उसमें से लेगा और छोलों के प्याले में से लेगा और दोनों को मिक्स करके खाएगा। और छोलों का प्याला मेरा ऑलरेडी दिया हुआ है, अपने पेज पे दिया हुआ है। मैं आप चाहूँगा कि आप वहाँ से उस प्याले को भी देख लीजिएगा। तो छोलों के प्याले में प्याज है कच्ची, कच्चा टमाटर है, हरा धनिया है, हरी मिर्चें हैं, और उसमें चाट मसाला और लाल मिर्ची तेज़ वाली और जो कुछ है वो डालें। इमली का पानी चाहें आप इमली का पानी डालें ऊपर से, और खट्टा मसाला डालें, और वो अपनी मर्ज़ी से आप बनाइएगा। तो ये दोनों चीज़ें, एक प्याला ये और एक प्याला वो, दोनों को साथ रखिए ताकि जिसका दिल करे वो सिर्फ फ्रूट का चाट खाए, और जिसका बच्चे का दिल करे या खाने वाले का दिल करे तो वो उसके साथ फ्रूट के साथ खाए। ये मैं एक और स्ट्रॉबेरी आपके सामने डाल देता हूँ। खूबसूरत खाने में बहुत मज़ेदार, टेस्टी होती है, अच्छा है। मीठा करने के लिए फ़र्ज़ कर लीजिए अगर कम है मीठा है और आप चाहते हैं ज़्यादा मीठा, तो आप शीरा बना के डाल सकते हैं, नहीं तो आप उसमें शहद डाल सकते हैं, नहीं तो आप ब्राउन शुगर डालें पाउडर बना के, यानी आइसिंग शुगर डालें या वाइट शुगर डालें। तो ये बन गया। और नमक थोड़ा सा डालें, जब भी मीठा डालें तो थोड़ा सा एक चुटकी नमक डालें और एक चुटकी चाट मसाला डालें, तो उसका टेस्ट ज़बान के ऊपर डेवलप होता है। मैं उम्मीद है आप समझ गए होंगे, उम्मीद है ज़रूर बनाएंगे। मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिएगा, तारीफ़ कीजिएगा, ये बनाइएगा और दुआ में याद रखिएगा। मैं आपके सामने आज तकरीबन इतने कोई काफ़ी समझता हूँ क्योंकि मगरिब हो गई है, नमाज़ का टाइम हो चुका है। उसके बाद जनाब आली मैं इसको कंप्लीट करूँगा और बच्चे मेरे और पोता पोतियाँ मेरे जो हैं वो मौज लेंगे, आप भी मौज लें। इसमें का रस निकाल के डाल सकते हैं आप, सिट्रस का रस डालिए तो खट्टा मीठा हो जाएगा। उम्मीद है आप ज़रूर बनाएंगे, उम्मीद है दुआओं में ज़्यादा रखेंगे और लाइक और सब्सक्राइब बनता है, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।